कल तक जस्टिस काटजू और बीजेपी के बीच दो तरफा जंग हो रही थी और आज इसमें तीसरी खिलाड़ी यानी कांग्रेस भी कूद गई। मोदी पर काटजू के लेख से नाराज़ बीजेपी जहाँ लगातार उनकी बर्खास्तगी की मांग कर रही है, वहीं कांग्रेसी नेता दिग्विजय सिंह काटजू के ढाल बन गए हैं। दिग्विजय ने काटजू के खिलाफ बीजेपी नेता अरुण जेटली के बयान को अनावश्यक और अजीब बताया है।
लेख लिखा जस्टिस काटजू ने, निशाना बने नरेंद्र मोदी और किचकिच मच गई कांग्रेस बीजेपी के बीच। जस्टिस काटजू को लेकर अब कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने आ गई है। दरअसल मोदी के बारे में लिखते हुए काटजू ने यहाँ तक कह दिया था कि देश के लोगों को सोच समझ कर प्रधानमंत्री चुनना चाहिए। काटजू के इस लेख का जवाब दिया अरुण जेटली ने अपने लेख के ज़रिए और उन्हें कांग्रेसियों से बड़ा कांग्रेसी कह डाला। और अब बीजेपी जहाँ लगातार उनको बर्खास्त करने की मांग कर रही है तो कांग्रेस काटजू का बचाव कर रही है।
I am extremely surprised and pained <clears throat> by the statement of Mr. Arun Jaitley, who has been uh, one of the leading political leaders of this country and who has been an ex-law minister also. The kind of statement that he has made against Mr. Mark Justice Katju is highly condemnable. <clears throat> Justice Katju is a man who has been an outstanding judge in the High Court and the Supreme Court, and he has always been impartial. At the same time, very sensitive to the people's cause.
वैसे जेटली की चिट्ठी के बाद पूरी बीजेपी का रुख हमलावर हो चला है। पार्टी पूछ रही है कि जस्टिस काटजू की नज़रें विपक्षी सरकारों वाले राज्य से आगे क्यों नहीं जाती।
I am convinced that he does not deserve to be the chairman of an important body like the Press Council of India. He should be dismissed immediately. There is no point in asking for his resignation.
वैसे जो लोग जस्टिस काटजू को जानते हैं, वो इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि वो अक्सर अपनी सीमाएँ भूल जाते हैं। वो नब्बे फ़ीसदी भारतीयों को मूर्ख भी कह चुके हैं और अब राज्यसभा में विपक्ष के नेता अरुण जेटली से उलझ गए हैं। वो विवादास्पद रहे हैं, लेकिन उन्हें अब ये बात सोचनी चाहिए कि उन पर उंगलियाँ क्यों उठ रही हैं।